Hello everyone, welcome to Jas Jas World. आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि gamle में टमाटर कैसे उगाते हैं। सो, gamle में टमाटर उगाना बहुत आसान है। थोड़ी सी केयर करके आप लगातार सर्दियों में टमाटर की सप्लाई ले सकते हैं। तो आज मैं आपको पूरी जानकारी दूंगी इसके बारे में, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। टमाटर को वैसे तो किसी भी मौसम में उगाया जा सकता है, लेकिन उत्तर भारत में ये बेसिकली सर्दियों की सब्ज़ी है। तो सर्दियों में आप इसको उगाएंगे तो बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे और सर्दियों में इससे अच्छी मात्रा में फल पाने के लिए आप इसको जुलाई अगस्त में इसके बीज डाल दीजिए, इसकी पौध तैयार कर लीजिए। अगर आप बिगनर हैं तो अच्छा यही होगा कि आप नर्सरी से तैयार पौध लाकर लगा दें। घर पर पौध तैयार करने के लिए अच्छी क्वालिटी के हाइब्रिड बीज लाकर तो आप उसको किसी छोटे gamle में डाल दीजिए उन बीजों को। ये बीज बहुत छोटे होते हैं तो इनको थोड़ा दूर दूर लगाइएगा और उसके बाद उस पर हमने मिट्टी की एक पतली लेयर डालकर उसको ढक देना है। आप चाहें तो जो घर पर किचन में टमाटर होते हैं उसमें से एक बड़ा सा लाल टमाटर लेकर पका हुआ टमाटर, तो उसके बीज भी लगा सकते हैं। मिट्टी से कवर करने के बाद आपने इसमें पानी डाल देना है और जब तक बीज जर्मिनेट नहीं करते तब तक आपने ऊपर की लेयर को सूखने नहीं देना, लेकिन वो सिर्फ थोड़ी सी गीली होनी चाहिए। जब टमाटर की पौध पाँच छः इंच की हो जाए तब आप इसके पौधों को निकालकर बड़े कंटेनर में लगा दीजिए। इसके लिए आप ग्रो बैग्स का इस्तेमाल कर सकते हैं या आप घर पर जो बड़े आ, बोरे होते हैं उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपके सीमेंट के बोरे हैं या आप चावल या दालें या आटे के बोरे हैं तो उसमें भी आप इसके पौधों को लगा सकते हैं। पौध लगाने से पहले आपने जो मिट्टी तैयार करनी है उसके बारे में भी जान लेते हैं। मिट्टी भुरभुरी होनी चाहिए, उसमें पानी रुकना नहीं चाहिए, लेकिन वो नमी को बनाकर रखने वाली चाहिए। तो पोषक तत्वों से भरपूर होनी चाहिए। और पोषक तत्वों से भरपूर मिट्टी कैसे बनाते हैं, इसका वीडियो भी मेरे चैनल पर है। सो आई बटन पर लिंक शो हो रहा होगा, आप उसे देख सकते हैं। पौधे को ट्रांसप्लांट करते समय आपने इसके ये नीचे के जो लीव्स हैं इनको हटा देना है और इसका जो ये स्टेम है इसको जितना ज़्यादा आप मिट्टी में लगाएँगे, दबाएँगे, उतना ही अच्छा पौधा तैयार होगा और आपको अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। क्योंकि आप जितना स्टेम मिट्टी में दबाएँगे उस सभी पर रूट्स आएँगी, तो रूट सिस्टम स्ट्रॉन्ग होगा तो प्लांट भी अच्छा बनेगा और आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। टमाटर के पौधे जब बड़े होने लगें तब आपको इस तरह से इसकी स्टेकिंग करनी है। कोई बैम्बू स्टिक या कोई लकड़ी के सहारे से इसके स्टेम को बाँध देना है, नहीं तो जब इस पर फ्रूटिंग होगी तो फ्रूट्स के वेट से ये स्टेम या इसकी टहनियाँ जो हैं वो टूट जाएँगी। टमाटर के पौधों में जब फ्लावरिंग शुरू हो जाए तो वैसे तो इसमें पॉलिनेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि इसमें जो फ्लावर्स हैं उसमें मेल और फीमेल दोनों पार्ट होते हैं, तो अपने आप ही पॉलिनेशन हो जाती है। लेकिन फिर भी अगर आप श्योर होना चाहते हैं तो आप सिंपली इसकी पॉलिनेशन जो है वो हैंड पॉलिनेशन भी कर सकते हैं। तो वो पॉलिनेशन कैसे करते हैं इसका वीडियो भी मेरे चैनल पर है, आप देख सकते हैं, डिटेल्ड वीडियो है। इसकी केयर टिप्स की बात करें तो इसमें पानी की कमी आपने नहीं होनी देनी, मिट्टी सूखनी ही नहीं चाहिए। और इसके नीचे की ये जो स्टेम है, यहाँ से आपने जितने भी लीव्स हैं वो पुराने लीव्स हटाते जाना है। तो स्टेम के आसपास आपको मिट्टी जो है उसमें हवा और धूप लगनी चाहिए, नहीं तो इस पर बहुत से फंगल अटैक हो सकते हैं या कीट पतंगे जो हैं वो इन पर अटैक कर देते हैं। तो इससे बचने के लिए अच्छा होगा कि आप नीचे के लीव्स जो हैं वो हटाते रहें और मिट्टी में गुड़ाई हर 10-15 दिन के बाद गुड़ाई करें और इसमें अलग-अलग जो फर्टिलाइज़र्स हैं आप ऐड करते जाइए। मैं केवल Organic फर्टिलाइज़र ही डालती हूँ, क्योंकि घर पर सब्जियाँ हम अगर उगाते हैं तो उसमें अगर हम केमिकल फर्टिलाइज़र्स डालेंगे तो फिर इतनी मेहनत का फ़ायदा ही क्या, क्योंकि केमिकल वाली सब्जियाँ तो हम बाज़ार से, सब्ज़ी मंडी से लाकर भी खा सकते हैं। प्रॉब्लम्स की बात करें तो मेन प्रॉब्लम इस पर आता है लीफ कर्ल वायरस का अटैक होता है। तो शुरुआत में अगर वो अटैक है तो आप वो पत्ते हटाते जाएं। तांबे के बर्तन में खट्टी लस्सी है, उसको आप छः सात दिन के लिए रख दें और उसके बाद उसे बिल्कुल डिल्यूट करके आप अपने पौधे पर डाल दें। तो जब भी ये अटैक शुरू हो आपने तभी इस वो ट्रीटमेंट कर लेना है, तो आपका पौधा हो सकता है बच जाए। तो इसलिए ये फंगिसाइड आप हमेशा बना कर रखें, क्योंकि अगर एक बार अटैक हो जाता है और बहुत ज़्यादा हो जाता है तब आप के पास सिर्फ़ और सिर्फ यही सॉल्यूशन होता है कि आप उस पौधे को निकाल कर अपने किचन गार्डन से कहीं दूर डिस्पोज ऑफ कर दें और उस मिट्टी को भी आप यूज़ नहीं करें, उसको एक सीज़न के लिए अलग से रख दें धूप दिखाकर। बाकी आप नियमित रूप से नीम ऑयल का स्प्रे इस पर करते रहें तो ज़्यादा प्रॉब्लम्स इस पर नहीं आएंगी। सो इसमें कैल्शियम की कमी आपने नहीं होने देनी, क्योंकि अगर आप कैल्शियम की कमी मिट्टी में हो जाएगी, यहाँ पर इस तरह से ये हिस्सा काला हो जाता है। में ही जब आप मिट्टी बनाएं तो उसमें आप जो एग शेल्स हैं वो मिला सकते हैं, तो वो स्लोली उसमें से कैल्शियम रिलीज़ होता रहता है। या आप इसमें चूना मिला सकते हैं बहुत थोड़ी मात्रा में उसका पानी, और चॉक पाउडर जो है वो भी मिला सकते हैं। लेकिन मैंने अपने गमलों के मिट्टी में ये दोनों चीज़ें कभी इस्तेमाल नहीं की, चूना या चॉक पाउडर। मैं सिर्फ एग शेल्स इसमें डालती रहती हूँ और मेरे टमाटर के पौधों पर फलों में ये समस्या कभी नहीं आई। हाँ, ये एक समस्या आई थी, तो अगर मैं उसके बारे में भी यहाँ डिटेल में बात करूँगी तो वीडियो लंबा हो जाएगा, तो इसका लिंक भी <clears throat> आ, मैं दे दूँगी या ऊपर आई बटन पर शो हो रहा होगा, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं कि ये प्रॉब्लम किस वजह से होती है और इसका सॉल्यूशन क्या है।
टमाटरों का रंग जब इस तरह से चेंज होने लगे तो अच्छा होगा कि आप उसको हार्वेस्ट कर लें। आ, उसको पूरा लाल ना होने दें पौधे पर, क्योंकि अगर टमाटर पूरा लाल हो जाएगा तो प्लांट जो है वो नए फूल खिलाना बंद कर देगा और आपको उतने फल जो हैं वो नहीं मिलेंगे। तो अच्छा यही है कि जब इस तरह से इनका कलर चेंज होने लगे तो आप इसको तोड़ लें और इनको रख लें अपने स्टोर करके और ये अपने आप ही लाल हो जाएंगे। होप कि आपको ये सारी बातें अच्छी लगी होंगी और बातें अच्छी लगी हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा।